ग्राहक भगाने के आठ तरीके। जी हाँ, ग्राहक भगाने के आठ तरीके। इस वीडियो के अंदर मैं आपको आठ वो चीज़ें बताऊंगा जिससे आपके ग्राहक को आप भगा सकते हैं। तो अगर आप एक रिटेलर हैं, आप एक दुकान चला रहे हैं और आप सोच रहे हैं कि मुझे मेरे ग्राहक को भगाना है, तो आप ये चीज़ ज़रूर कीजिए। और अगर आप चाहते हैं कि आपका ग्राहक आपको ना छोड़कर जाए तो इसमें से एक चीज़ भी आप मत करना। नमस्कार दोस्तों, मैं Vishal Singh Gurukul training and consultancy से आपका हार्दिक स्वागत करता हूं। बहुत सारे ऐसे रिटेलर हैं जो लोग चाहते हैं उनका सेल्स बढ़े, लेकिन जाने अनजाने में कुछ गलतियां वो करते हैं जिसके कारण उनका सेल्स नहीं बढ़ता है और लगातार उनका ग्राहक उनको छोड़कर जाता है। तो अगर आप चाहते हैं कि आपका ग्राहक आपको छोड़कर ना जाए तो इनमें से एक चीजें भी आप मत करना। फिर भी मैं आपको वो आठ कारण बताऊंगा जिससे ग्राहक भागता है। तो अगर आप चाहते हैं आपका सेल्स ना बढ़े तो इनमें से हर वो चीज कीजिएगा जिससे आपका ग्राहक आपको छोड़कर जाता है या आप ग्राहक को भगा सकते हैं। तो ये आठ कारण मैं आपको बताता हूं, चलिए शुरू करते हैं। आपके ग्राहक को भगाने का सबसे पहला तरीका है कि जब आपका ग्राहक आपके वहां पर आए कुछ भी लेने के लिए तो आप फोन पर बिजी हो जाइए। आप व्हाट्सएप चलाइए, आप फेसबुक चलाइए, आप इंस्टाग्राम चलाइए, आप कुछ भी कीजिए, लेकिन आप फोन पर बिजी हो जाइए और आप अपने कस्टमर को ध्यान मत दीजिए। तो पहला तरीका है, अगर आपको ग्राहक भगाना है तो आप फोन पर बिजी हो जाइए जब आपका ग्राहक आपके वहां लेने आए। दूसरा तरीका है कि आप एकदम गंदे और स्मेली कपड़े पहनिए, अपने आप को गंदा बना कर रखिए, अपने स्टोर को गंदा बना कर रखिए और ये सारी चीजें करके आप अपने ग्राहक को भगा सकते हैं। तो अगर आपको भगाना है अपने ग्राहक को तो दूसरा तरीका मैंने आपको बताया। तीसरा तरीका है ग्राहक भगाने के इग्नोर, मतलब जब भी आपका ग्राहक कुछ भी मांगे उसको इग्नोर कर दीजिए। जब भी वो कुछ भी डिमांड करे आप उसकी बातें मत सुनिए, उसको ध्यान मत दीजिए और ये करके आप अपने ग्राहक को भगा सकते हैं। तो तीसरा कारण मैंने आपको बताया ग्राहक भगाने के लिए आप ग्राहक को इग्नोर कीजिए। चौथा तरीका है ग्राहक को भगाने का पुशी, मतलब कि आपके ग्राहक को जैसे तैसे माल चिपका दीजिए। मतलब आपका ग्राहक लेने के लिए आया है तो उसको कुछ भी बोल के, कुछ भी उसकी जरूरत हो या ना हो, फिर भी आप उसको अपना प्रोडक्ट चिपका दीजिए और जैसे तैसे उसको बेच के आप अपना माल खाली कीजिए। पांचवा कारण है कि जिस चीज की मार्केटिंग आपने की है, जिस चीज की एडवर्टीजमेंट आपने की है, उस चीज को अपने वहां पर मत रखिए। मतलब आपको वो स्टॉक नहीं रखना है जिसकी मार्केटिंग आपने की है। अगर आप ऐसा करते हैं तो आप अपने ग्राहक को आसानी से भगा सकते हैं और आपका ग्राहक आपके वहां पे जिंदगी में कभी नहीं आएगा आपके वहां पर खरीदी करने के लिए। छठवां तरीका है कि जब भी आपका ग्राहक आपके वहां पर आए तो आप बता दीजिए अपने स्टाफ को कि गप्पे मारे, गॉसिप करे, इधर उधर की बातें करे और आपके ग्राहक को ध्यान ना दे। आपका ग्राहक जब भी कुछ मांगे, कोई भी चीज पूछे तो उसको सही तरीके से जवाब ना दे, उसको रिस्पॉन्स ना करे और ऐसा करके आप अपने ग्राहक को भगा सकते हैं। सातवां तरीका है बैक बीटिंग, मतलब कि आपके किसी भी कस्टमर के सामने दूसरे कस्टमर की जी भर के बुराई कीजिए, जी भर के उसके बारे में उल्टा सीधा बोलिए, आप भी बोलिए और आपके स्टाफ को भी बोलने दीजिए, जिससे आपका ग्राहक आपके वहां दोबारा नहीं आएगा और वो दूसरे लोगों को भी बोलेगा कि आप इनके वहां पर मत जाओ क्योंकि ये एक कस्टमर की दूसरे कस्टमर के वहां पर बुराई करते हैं और ऐसा करके आपका ग्राहक आपको छोड़कर भाग जाएगा। आठवां तरीका है बोल दीजिए डोंट नो, मतलब कि अगर आपका ग्राहक कुछ भी पूछता है तो ऐसा बोलिए कि मुझे नहीं पता है। आप अपने स्टाफ को सिखा दीजिए कि वो कस्टमर को बोलना सीखे कि मुझे ये चीज़ें नहीं पता है, मैं इसके लिए ऑथराइज नहीं हूँ। कस्टमर ने कोई कंप्लेन किया तो आप बता दीजिए अपने स्टाफ को कि आप ऐसा बोलिए कि मैं इसका जवाबदार नहीं हूं, मुझे नहीं पता है, और ऐसा करके आप अपने ग्राहक से छुट्टा हो सकते हैं और आपका ग्राहक आपको छोड़कर भाग जाएगा। तो ये आठ तरीके मैंने बताए कि आपको अगर ग्राहक भगाना है तो ये आठ तरीकों का इस्तेमाल करके आप अपने ग्राहक को भगा सकते हैं और ज़िंदगी में आपका ग्राहक आपको दोबारा कभी भी मुड़ के नहीं देखेगा। और अगर आप चाहते हैं कि आपका ग्राहक छोड़कर ना जाए और पूरी ज़िंदगी आपके वहाँ पर बनकर रहे, तो इनमें से एक भी गलती आपके वहाँ पर आपके द्वारा या आपके स्टाफ के द्वारा नहीं होना चाहिए। इस वीडियो को मैंने बहुत ही अलग तरीके से बनाया है, बहुत ही कैजुअल तरीके से बनाया है, लेकिन ये हकीकत है, क्योंकि जाने अनजाने में आपके वहाँ पर ये सारी गलतियाँ हो रही है जो मैं बहुत जगह पर देखता हूँ। और जब हमको बताते हैं सर आपके वहाँ पर ये गलती हो रही है, तो लोग उस गलती को सुधारने को तैयार नहीं हो रहे हैं। मैं आपसे एक सवाल पूछना चाहता हूँ, आप धंधा कर रहे हो कि क्या कर रहे हो? आप बिजनेस कर रहे हो कि क्या कर रहे हो? ये सारी चीज़ें करके आपका ग्राहक आपको पसंद करेगा? क्या आपका ग्राहक आपके वहाँ पे टिकेगा? बिल्कुल नहीं टिकेगा। इसीलिए अगर आप चाहते हैं कि आपका ग्राहक आपको छोड़कर ना जाए तो आप इनमें से एक भी गलती आपके या आपके स्टाफ के द्वारा आपके स्टोर में नहीं होनी चाहिए। ये ध्यान आपकी जवाबदारी है रखना, क्योंकि अगर आप अपने बिजनेस को लेके सीरियस हैं तो ही आप इनमें से कोई गलती अपने वहाँ पर नहीं होने देंगे। और अगर आप चाहते हैं कि आप अपने बिजनेस को जैसे तैसे चलाएं, तो जैसे मैंने बताया कि ग्राहक को भगाने के आठ तरीके, तो इनमें से कोई भी तरीका अगर आप इस्तेमाल करते हैं तो आपका ग्राहक आसानी से आपको छोड़कर भाग जाएगा और ज़िंदगी में दोबारा नहीं आएगा। तो अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी हो, आपको लग रहा हो कि ये वीडियो शेयर करने जैसा है, तो इस वीडियो को ज़रूर शेयर कीजिएगा उन लोगों तक जिन लोगों के वहाँ पर ये गलतियाँ हो रही हैं। हो सकता है कि मेरी इस वीडियो को देख के वो अपना माइंड बदल दे, वो अपना दिमाग बदल दे और अपने अंदर सुधार करके अपने ग्राहक को ध्यान रखना शुरू करे। Thank you so much, wish all the best, धन्यवाद।